सब्सक्राइब कीजिए टेक्नो विकास चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है। तो दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि हमारे इंडिया के ड्राइविंग लाइसेंस से आप किन आठ देशों में भी चला सकते हैं गाड़ी। कार ड्राइविंग के लिए ड्राइविंग लाइसेंस का होना बहुत ज़रूरी है। लाइसेंस की मदद से आप कानूनी तौर पर किसी भी लाइट मोटर व्हीकल को चला सकते हैं। हालांकि आप शायद ये नहीं जानते हैं कि इंडिया का ड्राइविंग लाइसेंस इतना पावरफुल होता है कि आप इससे देश के सात विदेशों में भी गाड़ी ड्राइव कर सकते हैं। बस उन्हें दूसरे देश के ट्रैफिक रूल्स को फॉलो करना होगा। जैसे हमारे यहाँ रोड के बाएं तरफ ड्राइविंग की जाती है, वहीं विदेशों में दाएं तरफ ड्राइविंग की जाती है। तो दोस्तों इसके लिए आपको इंटरनेशनल ड्राइविंग लाइसेंस भी बनाना जरूरी होता है। विदेशों में भारतीय ड्राइविंग लाइसेंस के वैलिड होने पर संजय तिवारी असिस्टेंट आरटीओ भोपाल से बात की। उन्होंने बताया कि सभी देशों के अलग अलग नियम हैं। हालांकि इंडियन ड्राइविंग लाइसेंस कई देशों में वैलिड होते हैं। इसके अलावा जो लोग बाहर जाते हैं और उन्हें ड्राइविंग भी करना है, तब वे इंटरनेशनल ड्राइविंग लाइसेंस बनवा लेते हैं। जिन देशों में ड्राइविंग लाइसेंस वैलिड होता है वहां पर उसका अंग्रेजी में होना जरूरी है, या फिर आपको वहां के ट्रैफिक नियम के अनुसार कुछ फॉर्म भरने होते हैं। विदेशी सड़कों पर आप तीन महीने से लेकर एक साल तक इंडियन ड्राइविंग लाइसेंस की मदद से गाड़ी चला सकते हैं। हालांकि कहीं-कहीं आईडीएल या आईडीपी की जरूरत होती है। हम यहाँ ऐसे ही देश के बारे में बता रहे हैं जहाँ आप अपने लाइसेंस से गाड़ी ड्राइव कर सकते हैं। अमेरिका, यहाँ इंडियन ड्राइविंग लाइसेंस से एक साल तक गाड़ी चलाई जा सकती है, लेकिन लाइसेंस का अंग्रेजी में होना जरूरी है। यहाँ आपको फॉर्म आई नाइन्टी फोर की कॉपी की भी जरूरत पड़ेगी। इस फॉर्म में आपके अमेरिका के आने की डेट लिखी होती है। जर्मनी, इंडियन ड्राइविंग लाइसेंस से जर्मनी में छह महीने तक गाड़ी चला सकते हैं। यहाँ इंटरनेशनल ड्राइविंग लाइसेंस की जरूरत नहीं होती है, लेकिन जरूरी है कि आपके पास गाड़ी से जुड़ी सारी डॉक्यूमेंट्स हो। तीसरी है साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका में गाड़ी चलाने के लिए आपका ड्राइविंग लाइसेंस अंग्रेजी में होना चाहिए। यहाँ आप गाड़ी रेंट पर ले सकते हैं, तब लाइसेंस की जरूरत होती है। चौथा है स्विट्जरलैंड। तो स्विट्जरलैंड में आप भारतीय ड्राइविंग लाइसेंस से एक साल तक गाड़ी चला सकते हैं। हालांकि अमेरिका और साउथ अफ्रीका की तरह यहाँ भी आपके ड्राइविंग लाइसेंस का अंग्रेजी में होना जरूरी है। इसके बाद है नॉर्वे। नॉर्वे में आप इंडियन ड्राइविंग लाइसेंस से सिर्फ तीन महीने ही गाड़ी चला सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ का ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना होगा। वैसे लाइसेंस का अंग्रेजी में होना भी जरूरी है। इसके बाद है न्यूजीलैंड। यहाँ पर आप इंडियन ड्राइविंग लाइसेंस से एक साल तक गाड़ी चला सकते हैं। हालांकि इसमें सिलेक्टेड गाड़ियाँ भी शामिल हैं और लाइसेंस का अंग्रेजी में होना जरूरी है। उसके बाद है ऑस्ट्रेलिया। भारतीय driving licence New South Wales, Queensland और साउथ ऑस्ट्रेलिया की सभी जगहों पर सिर्फ तीन महीने तक वैलिड है और इसकी लैंग्वेज भी इंग्लिश में होनी चाहिए। अगला है फ्रांस। यहाँ की सड़कों पर आप इंडियन ड्राइविंग लाइसेंस से एक साल तक ड्राइविंग का मजा ले सकते हैं। हालांकि इससे लाइसेंस की फ्रेंच कॉपी आपको साथ रखनी पड़ेगी। तो दोस्तों यही वो contries हैं जहां पर आप इंडियन ड्राइविंग लाइसेंस की मदद से गाड़ी चला सकते हैं। I hope आपको ये जानकारी पसंद आई होगी और आप इस वीडियो को लाइक करेंगे। मिलता हूँ फ्रेंड्स अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.